नमस्कार, स्वागत है आप लोगों का Defence Officers Academy के यूट्यूब चैनल पे। Welcome you all in Defence Officers Academy's YouTube channel. आज का वीडियो sainik school के ऊपर है, क्योंकि sainik school का एग्ज़ाम पास है तो बच्चे थोड़ा सा पैनिक करते हैं इस लास्ट मोमेंट में। क्या स्ट्रैटेजी रहनी चाहिए, किस तरीके से इस, इस इन लास्ट डेज में हम लोग रिवीजन कर सकते हैं, या कौन-कौन से पॉइंट्स हैं जिसका आप लोगों को ध्यान रखना है। तो इसी वीडियो के बारे में हम लोग आज बात करने जा रहे हैं, इसी टॉपिक्स के बारे में इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं, तो एंड तक ज़रूर बने रहिएगा। मेरा नाम है सूरज आर्या और आप देख रहे हैं Defence Officers Academy का YouTube channel. So let's get started. देखिए, कुछ पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, वही मैं लेकर आया हूँ। देखिए, सबसे पहले जितने भी sainik school के एस्पिरेंट्स हैं, they have to focus on revision part. Okay, इस लास्ट मोमेंट में रिवीजन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि अब आप कोई नए टॉपिक्स लाएं। सपोज आपने प्रोबेबिलिटी, क्लास नाइन्थ के स्टूडेंट्स ने अगर अभी तक प्रोबेबिलिटी नहीं करी है तो now this is not the right time, okay, क्योंकि प्रोबेबिलिटी में मास्टरी अचीव करने के लिए कहीं ना कहीं आपको प्रोबेबिलिटी के टॉपिक को भी समझना पड़ेगा, उसकी थ्योरी को भी समझना पड़ेगा और उसमें बहुत क्वेश्चंस भी प्रैक्टिस करने पड़ेंगे। तो अब वो समय नहीं है आपके पास, ठीक है। तो आपने जितना भी पढ़ा है, whatever notes you have made, now it's time to revise and go through all the important topics and make sure you understand them completely. तो जि-, जितने भी टॉपिक्स आप लोगों ने already you have made notes या जो भी आप लोगों ने कंप्लीट कर लिए हैं, उन्हीं को रिवाइज कीजिएगा, उन्हीं को और स्ट्रॉन्ग कीजिएगा, ठीक है। तो this is point number one. Now what is point number two? Point number two says that you have to solve previous year's question papers as much as possible with OMR sheets. Okay, क्योंकि जो रियल, uh, एग्जाम का सिनेरियो है वो आप तभी समझ पाओगे जब आप OMR sheet का यूज़ करोगे। ओके, सो अभी प्रीवियस ईयर्स पेपर्स को सॉल्व करना बहुत ज़रूरी है। प्रीवियस ईयर्स पेपर से एक आपको आइडिया भी हो जाएगा कि कौन-कौन से एरियाज इंपॉर्टेंट है, कौन-कौन से एरियाज से लगातार क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, ताकि आपको इंपॉर्टेंट, अ, जो टॉपिक्स हैं उनके बारे में भी आपको मालूम पड़ जाए और उसके ऊपर आप थोड़ा सा और फोकस करो। तो अभी जो आपकी स्टडी रहेगी, एक तो आप रिवाइज करोगे और आप अभी प्रीवियस ईयर्स पेपर्स बेस्ड आप अपनी तैयारी रखोगे, क्योंकि फॉर एग्जांपल कोई क्वेश्चन आपने प्रॉफिट एंड लॉस से देख लिया प्रीवियस ईयर्स पेपर में और उसको आपने उस टॉपिक को पढ़ लिया तो वहाँ से प्रॉफिट एंड लॉस क्लियर हो गया। फिर आपने एक, अ, क्वेश्चन सपोज प्रोबेबिलिटी का देख लिया, वहाँ से प्रोबेबिलिटी क्लियर हो गया। तो इस तरीके से जब आप वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस देखेंगे तो वहाँ से आपका एक बहुत अच्छा रिवीजन होगा, ठीक है। सो ओएमआर शीट का ध्यान रखना, ओएमआर शीट के साथ आपका फेमिलराइज होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और एग्जाम पैटर्न के साथ भी। तो previous years paper sainik school के क्लास सिक्स और नाइन्थ के स्टूडेंट्स सॉल्व करेंगे, उसके अकॉर्डिंगली पढ़ेंगे। So this is point number two.
Point number three says that you have to take note of common question types and areas where you need improvement. ठीक है, अब देखिए जब आप प्रीवियस ईयर्स पेपर्स को सॉल्व करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि वो कॉमन एरियाज कौन से हैं, वो कॉमन क्वेश्चंस कौन से हैं जो बार बार पूछे जा रहे हैं। ठीक है, और आपको ये भी समझ में आ जाएगा कि कौन से वो एरियाज है जहाँ पर आपको इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है। क्या पता आपको इंटरप्रिटेशन में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है, क्या पता आपको कैलकुलेशंस में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है। तो उन एरियाज़ को स्ट्रेंथन करने का समय है ये लास्ट मोमेंट में, उन एरियाज़ को और समझने का समय है। ठीक है, तो आप उन एरियाज़ पे फोकस कीजिएगा जो एरियाज़ आपको लगते हैं कॉमन है, प्लस जहाँ पर आप थोड़े से वीक हैं, जो इंपॉर्टेंट एरियाज़ हैं उनको स्ट्रेंथन करना है इस लास्ट मोमेंट में। ओके, तो this is point number three. Okay, now point number four says that you have to work on your time management skills. ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब क्या है कि आप प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन पेपर्स देखोगे, क्वेश्चंस को सॉल्व करोगे, लेकिन टाइम मैनेजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चाहे आपका पेपर तीन घंटे का हो, चाहे आपका पेपर ढाई घंटे का हो। अभी हम लोग मॉक पेपर्स के बारे में भी बात करेंगे, तो वहाँ पर time schedule is very important. Proper watch आपके सामने होगी और उसके अकॉर्डिंगली आप क्वेश्चंस को सॉल्व करोगे। कितना टाइम आप एक क्वेश्चन को सॉल्व करने में ले रहे हो वो बहुत इंपॉर्टेंट है। ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम है और यहाँ पर टाइम की वैल्यू सबसे ज़्यादा है। ओके, तो सिर्फ आपको बिना किसी टाइम मैनेजमेंट के क्वेश्चन सॉल्व नहीं करने, ठीक है, यहाँ पर टाइम के अकॉर्डिंगली, क्योंकि जब टाइम का प्रेशर बच्चों पे पड़ता है तो थोड़ा सा उनकी परफॉर्मेंस में इम्पैक्ट आता है। तो मैं चाहता हूँ कि जब आप इस पर प्रैक्टिस करें, इस टाइम के प्रेशर पे जब आप प्रैक्टिस करेंगे तो कहीं ना कहीं आपकी परफॉर्मेंस ठीक रहेगी। ओके, परफॉर्मेंस में कोई इम्पैक्ट नहीं आएगा। तो you have to practice solving questions under timed conditions. ठीक है, अब आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन तो सॉल्व कर रहे हो, लेकिन ऐसी आपको समझ में नहीं आ रहा कि you are taking half an hour to solve a single question. आपको समझ में नहीं आ रहा कि आपको आपको पंद्रह मिनट लग रहे हैं किसी क्वेश्चन को सॉल्व करने में। ठीक है, तो कितना टाइम आपको लेना चाहिए वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, टोटल टाइम के अकॉर्डिंगली आपका पेपर अगर ढाई घंटे का या तीन घंटे का है, उसके हिसाब से कितना टाइम अलॉट होना चाहिए मैथ्स के पेपर में, कितना टाइम अलॉट होना चाहिए अदर सेक्शंस में, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, तो याद रखना कि अपनी स्पीड को, अपनी एक्यूरेसी को बढ़ाने के लिए अंडर टाइम्ड कंडीशंस में क्वेश्चंस को सॉल्व करना है, प्रैक्टिस करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चलिए let's come to now point number five. Okay, अब क्या है कि अब स्पेसिफिकली मैं बात करूंगा मैथ्स की। देखिए, you have to strengthen your mathematics skills, solve different types of mathematical problems and practice shortcut techniques to save time during the exam. अब होता क्या है ना, देखिए बच्चे, मुझे लगता है कि already they are well prepared, उन्होंने सारे टॉपिक्स देख लिए हैं, सारे फॉर्मुलाज देख लिए हैं, सब कुछ एक्चुअल मेथड को पढ़ते हुए उसने उन्होंने चीज़ों को देख लिया है। अब मौका है कि अपने स्किल्स को अपग्रेड करने का, अब मौका है उन शॉर्टकट ट्रिक्स को भी यूज़ करने का, क्योंकि देखिए ऑप्शंस को देखकर भी क्वेश्चन सॉल्व हो जाते हैं। जैसे मैं अपने बच्चों को पढ़ाता हूँ कैसे यूनिटरी मेथड का हम सॉल्व करते हैं टफ से टफ क्वेश्चंस को बेसिकली सॉल्व करने के लिए।
Less by more, more by less वाला जो फंडा है, कैसे आपने देखा होगा कि सीआई और एसआई का डिफरेंस आप कैसे एक फॉर्मूले से निकाल लेते हो। तो एक्चुअल मेथड का मालूम होना तो ज़रूरी है ही है, लेकिन साथ साथ वो शॉर्टकट तरीके भी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि टाइम बेस्ड एग्जाम है, चार ऑप्शंस दिए जाते हैं। ओके, ऑप्शंस को देखकर भी कभी कभी आंसर्स आते हैं। तो अगर आप एक क्वेश्चन को कम समय में सॉल्व कर रहे हो तो कहीं ना कहीं आप अपनी एफिशिएंसी बढ़ा रहे हो, आप उसी टाइम को किसी टफ क्वेश्चंस में यूटिलाइज कर सकते हैं और अपने चांसेस ऑफ सिलेक्शन या chances of getting more marks आप उस चांस को और अच्छा कर रहे हो। ओके, सो याद रखिएगा कि आपको अपने जो जो टेक्निक्स हैं, जो शॉर्टकट टेक्निक्स हैं, उनके ऊपर काम करना है और अलग अलग प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना है ताकि एक एक वैरायटी आपको समझ में आ जाए। और शॉर्टकट टेक्निक्स को ध्यान रखिएगा क्योंकि ये ऑब्जेक्टिव पेपर है, शॉर्टकट टेक्निक्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, पॉइंट नंबर सिक्स है कि जीके में आपको again you have to be very much updated with historical events. ठीक है, जीके में बेसिकली हिस्टोरिकल इवेंट्स और इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, मेक श्योर करना कि आपको सारे डेट्स और सारे फिगर्स या मैप्स वो सारी चीज़ें ध्यान में रहें ताकि आपको एग्जाम में प्रॉब्लम ना हो। ठीक है, बहुत ही फैक्चुअल क्वेश्चंस जीके में पूछे जाते हैं, करंट अफेयर्स आप लोगों के एग्जाम में नहीं आते। ठीक है, तो उन फैक्ट्स को ध्यान में रखने के लिए उनका डेली बेसिस में रिविजन करना इंपॉर्टेंट है। और मैं फिर से कहूँगा that you don't have to mug up all the facts because you will get four options in the exam. जब एग्जाम में चार ऑप्शंस मिलते हैं तो आपने अगर कहीं ना कहीं पढ़ा होता है ना, so it is going to click in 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 the exam only. Okay, तो चार ऑप्शंस आपको ना क्लिक कर जाएगा कि this is the right answer, समझ रहे हो? ओके, तो अगर आप सिर्फ रिवाइज करते हैं जो भी आपने नोट्स बनाए हैं, whatever you have with you, उसको जब आप रिवाइज करेंगे, रीड करेंगे जीके के पोर्शन को बार बार, तो वो चार ऑप्शंस में से वो आंसर आपको क्लिक कर जाएगा। कहीं ना कहीं आपको ध्यान रहेगा, सबकॉन्शियस माइंड में रहेगा कि हाँ मैंने इस पार्ट को पढ़ा है और इसका आंसर ये है। ठीक है, तो जीके को भी कहीं ना कहीं फैक्ट्स को या इंपॉर्टेंट डेट्स को आपने रिवाइज़ करना है। मेक श्योर कि आप उसको रिवाइज़ करना ना भूलें क्योंकि बाद में मुश्किल हो सकता है एग्जाम के लिए। ठीक है, अच्छा अब बात करता हूँ मेंटल एबिलिटी, लॉजिकल रीजनिंग के भी, वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो लॉजिकल रीजनिंग को भी आपने कहीं ना कहीं फोकस में रखना है, ध्यान में रखना है, क्योंकि वो ऐसे क्वेश्चन हैं अगर आते हैं तो आप बहुत आराम से उस, उनको कर सकते हैं अटैम्प्ट। ठीक है, तो logical reasoning is again important, आप लोगों के एग्जाम्स में आती हैं। जो जो टॉपिक्स हैं उनको ज़रूर रिवाइज़ कर लीजिएगा। साथ ही साथ इंग्लिश ग्रामर में भी यही कहूँगा मैं, ठीक है, सारे ग्रामर वाले पोर्शन को एक बार आप देख लीजिएगा अच्छे से, क्योंकि डेफिनेटली काफ़ी क्वेश्चंस आएंगे उस पर बेस्ड। ओके, तो एक प्रॉपर रिविजन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आप लोगों के लिए। ओके, अच्छा उसके बाद क्योंकि प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस आपने सॉल्व करे, लेकिन मॉक टेस्ट लेना ज़रूरी है प्रॉपर तरीके से। ठीक है, तो there is one give away also, उसके बारे में भी मैं बात करता हूँ इस एट पॉइंट के लास्ट पे। तो आपने क्या करना है ना, बेसिकली वो जो एनवायरनमेंट है ना, जो एग्ज़ाम में आप जाते हो वो वो एनवायरनमेंट देखना बहुत ज़रूरी है, वो वो जो टाइम का प्रेशर एंड ऑल आता है, तो वो जो मॉक पेपर्स है ना वो देना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। अगर आप लोगों के पास मॉक पेपर्स नहीं है तो आप ज़रूर हमसे संपर्क करें, ठीक है। नीचे दिए गए नंबर्स पे संपर्क करेंगे, आप व्हाट्सएप करेंगे तो आपको मॉक पेपर्स भेजेंगे विद ओ एम आर शीट, ताकि आपका एक अच्छा एक एक सिमुलेशन हो सके, आपको एक रियल टाइम एग्जाम का एक आइडिया लग सके, ठीक है। तो वो चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप मैक्सिमम मॉक टेस्ट दीजिए। हम तो अपने बच्चे को अराउंड, हमारा ये नाइन्थ मॉक टेस्ट चल रहा है आज, तो कम से कम ten to fifteen mock test हम अपने बच्चों को करवाते हैं। वैसे आपका भी देना ज़रूरी है, इस लास्ट मोमेंट में अगर आप पाँच मॉक टेस्ट भी देंगे तो काफ़ी है, ठीक है। तो मॉक टेस्ट देना ज़रूरी है ताकि आप सिमुलेट कर सकें उस एग्जाम के एनवायरनमेंट को, ठीक है। And you have to analyse your performance and identify the areas that need improvement, ठीक है। वो तो हर एक टास्क में या हर एक पार्ट में आपको देखना ही है कि जब आप सिमुलेशन या जब आप मॉक टेस्ट अपने दे, देंगे तो उसमें आप किस एरिया में थोड़ा सा वीक हो रहे हैं वो दे, वो देखना ज़रूरी है, क्योंकि सेक्शन वाइज चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पॉइंट नंबर नाइन, अब अब बड़े ही जनरल पॉइंट्स हैं ये, मैं हमेशा बच्चों से कहता हूँ, बच्चे इन पॉइंट्स को इंपॉर्टेंट नहीं समझते हैं, लेकिन मुझे लगता है कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट यही पॉइंट है कि you have to relax and get enough sleep. बहुत बच्चे ऐसे हैं कि जो अभी से पैनिक में आ गए हैं, एग्ज़ाम पास है, उनकी रातों की नींद खो गई है, चैन खो गया है उनका, ठीक है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। ये सिर्फ एग्ज़ाम है, मुझे पता है आपने काफ़ी पढ़ लिया है और मुझे पता है कि ऐसी सिचुएशन आती है कि आपको लगता है कि हमने कुछ पढ़ा ही नहीं, ठीक है। हम भी जब पढ़कर एग्ज़ाम देने जाते थे तो हमें लगता था कि यार हमने कुछ ना कुछ कमी रह गई है, वो कुछ ना कुछ कमी वाली फीलिंग तो रहेगी ही रहेगी हमेशा के लिए, ठीक है। जिसकी रैंक वन भी आती होगी ना, ऑल इंडिया रैंक वन भी आती होगी sainik school में, वो भी जब पेपर देने जाएगा तो उसको भी लगेगा यार कुछ ना कुछ तो कमी रह गई है, कुछ ना कुछ चीज़ें हैं जो मैंने छोड़ दी हैं, ओके। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये कुछ ना कुछ कमी वाली फीलिंग तो हमेशा रहेगी, लेकिन you have to be stay positive. आपको ये, आपको ध्यान रखना है कि जितना आपने पढ़ा है उसी को कंसोलिडेट करना है, उसी को और स्ट्रेंथन करना है, उसी पे ज़्यादा फोकस करना है, ठीक है। तो you have to relax and get enough sleep, ठीक है, ताकि आपका माइंड फ्रेश रहे और एग्जाम के दिन काम रहे। क्योंकि क्या है ना, देखिए अगर आप अभी से दस बारह दिन बचे हुए हैं, आप ये सोचोगे कि मैं एग्जाम के एक दिन पहले सो जाऊंगा प्रॉपरली, तो ऐसा नहीं होगा। अगर आप आज से हैबिट नहीं बनाएंगे ना तो उस दिन आप सो ही नहीं पाएंगे, उस दिन तो वैसे भी नींद नहीं आने वाली है आपको, ठीक है। तो कुछ बच्चे हैं जो लेट नाइट पढ़ने वाले हैं, मैं उनसे कहूँगा प्लीज़ नेचुरल क्लॉक को फॉलो करें, ठीक है। रात को जल्दी सोएं। मैं यहाँ पर भी अपने बच्चों को रात को दस बजे स्ट्रिक्टली सुला देता हूँ और मॉर्निंग बच्चे उठते हैं वो पाँच बजे, ठीक है। So this is the best time कि आप अगर आप इस टाइम को फॉलो करते हैं तो ये सबसे तर, सही तरीका है करने का। अगर आप निशाचर हैं, रात को पढ़ने का आपको हैबिट है, तो प्लीज़ इसको चेंज करें, ठीक है। जो नेचर का, नेचर की क्लॉक है उसके साथ अपने आप को अलाइन करें, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वो आपको और भी कई बेनिफिट्स देगा एग्जाम के अलावा भी, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखना, avoid stress and stay positive, ठीक है। तो एग्जाम पास आ रहा है तो पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और कुछ एरियाज जो आपने नहीं पढ़े, कोई बातें नहीं पढ़े, उन पर फोकस करने की ज़रूरत नहीं है। जितना पढ़ा है उसी को स्ट्रेंथन करो and stay positive, okay. Avoid stress, अगर आपके अंदर वो फीलिंग होगी ना कि आ, कोई बात नहीं यार, जितना पढ़ा है उसको फोकस करना है, तो स्ट्रेस तो आएगा ही नहीं आपको वैसे भी, ठीक है। Now this is the last point that you have to revise everything one last time, क्योंकि सारी चीज़ें आपको रिवाइज तो करनी ही है, ठीक है। Trust your hard work and believe in yourself, this is also very important. Last में ना बच्चे कॉन्फिडेंस लूज कर जाते हैं एग्जाम में जाते वक्त, अच्छी खासी तैयारी होती है, कॉन्फिडेंस लूज कर जाते हैं तो पूरा इम्पैक्ट एग्जाम में पड़ता है, अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाते। तो भैया अपने आप पे भरोसा रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, तभी तो वो कॉन्फिडेंस आएगा। You have to believe in yourself, okay, ठीक है। आपने जितनी पढ़ाई करी है वो काफ़ी है आप लोगों के एग्जाम के लिए, ठीक है। उसी को स्ट्रेंथन करना है, उसी के बारे में सोचना है। जो नहीं पढ़ पाए उसके बारे में सोचोगे तो अननेसेसरी स्ट्रेस ही आएगा, ठीक है। Keep a positive mindset and stay confident, you are ready for the Sainik School exam 2024, okay. So please be positive, okay. Last moment में ये कहूँगा आपको, और मेरी बेस्ट विशेस तो आपके साथ है ही। एक गिव अवे भी मैंने आपको दिया है कि अगर आपको मॉक पेपर्स या मॉक टेस्ट देने हैं तो हम आपको प्रोवाइड करेंगे in the form of PDF, लेकिन हमें व्हाट्सएप ज़रूर कीजिएगा अपना नाम और आपको कौन सी क्लास का मॉक टेस्ट चाहिए, सिक्स का sainik school या नाइन्थ का, हम आपको ओ एम आर शीट के साथ वो देंगे, ठीक है। तो this are the ten points which you have to take care. मैं चाहता हूँ कि इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी sainik school एस्पिरेंट्स तक ये वीडियो पहुँचे, और कहीं ना कहीं इन चीज़ों को अगर वो इम्प्लीमेंट करेंगे तो कहीं ना कहीं उनका एग्ज़ाम अच्छा जाएगा, कहीं ना कहीं रिजल्ट्स भी देखने को मिलेंगे और हमारा जो कंट्रीब्यूशन है बच्चों की तरफ मुझे लगता है वो भी पूरा हो जाएगा, ठीक है। So that's all for today, bye bye, see you soon, all the best, जय हिंद।